जय श्री कृष्णा, हर हर महादेव। आप सभी को बुद्ध पूर्णिमा की हार्दिक शुभकामनाएं। बुद्ध पूर्णिमा के दिन ऐसे क्या ज्योतिष उपाय अपनाएँ कि जिससे कि आप अपने धन में वृद्धि कर सके, अपने करियर में वृद्धि कर सके, प्रमोशन कर सके, अपने व्यवसाय में बरकत ला सके, घर में सुख समृद्धि और बरकत ला सके। इस दिन ऐसे खास उपाय मैं आपके लिए लेकर आई हूँ। एक उपाय बदल सकता है आपकी किस्मत। जी बिल्कुल, सही मार्गदर्शन हो तो आप अपने जीवन के समस्त कष्टों को दूर कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूँ कि जो ये बुद्ध पूर्णिमा होती है, इस दिन भगवान महात्मा बुद्ध का जन्म हुआ था। साथ में आज के ही दिन उनको ज्ञान की प्राप्ति हुई थी और साथ में ही मोक्ष की प्राप्ति भी इसी दिन हुई थी। महात्मा बुद्ध भगवान श्री विष्णु के नवे अवतार हैं। बहुत ही ज्यादा खास और विशेष होती है ये बुद्ध पूर्णिमा। इस दिन हमें अपने गुरुओं की पूजा जरूर करनी चाहिए। अगर आपके कोई गुरु नहीं है तो आज के दिन आप किसी ऐसे व्यक्ति, ऐसे पुरुष को जरूर गुरु बनाएँ जिनके कहे अनुसार आप हर एक कार्य करें। फिर देखिए जीवन में परिवर्तन अवश्य आता है। साथ में अगर आप भगवान शिव को या भगवान सूर्य देव को अपना गुरु मानते हैं तो आपके जीवन में हमेशा प्रकाश रहता है और आपको सही मार्गदर्शन भगवान स्वयं देते हैं। अब बात करेंगे हम कि गुरु बुद्ध पूर्णिमा के दिन ऐसे क्या उपाय कर लें कि जिससे कि हमारे जीवन के कष्ट भी दूर हो। इस बार 2024 में ये बुद्ध पूर्णिमा पड़ रही है 23 मई गुरुवार के दिन। गुरुवार के दिन पड़ने से बहुत ही ज्यादा विशेष दिन हो चुका है, इसलिए कि गुरुवार का दिन भगवान श्री विष्णु को समर्पित है। साथ में इस दिन कई सारे दुर्लभ संयोगों का निर्माण हो रहा है, कई योग ऐसे बन रहे हैं जिसमें अगर आप ये ज्योतिष उपाय अपनाते हैं तो आप अपने जीवन को खुशहाल बना सकते हैं। वो योग इस तरह से हैं, स्वार्थ सिद्धि योग, साथ में शिव योग और शुक्र गुरु सूर्य तीनों ग्रहों की युति से बन रहा है त्रिग्रही योग, गजलक्ष्मी योग, गुरु आदित्य योग, शुक्र आदित्य योग। तो इस तरह के दुर्लभ योगों का निर्माण हो रहा है इस दिन, गुरुवार का दिन है। तो ऐसे खास उपाय मैं आपके साथ शेयर करूँगी जिससे कि आप अपने घर में सुख समृद्धि बरकत ला सकते हैं, माँ लक्ष्मी को प्रसन्न कर सकते हैं। सबसे पहले कि पूर्णिमा का दिन है, पूर्णिमा के दिन आप किसी भी पवित्र नदी में स्नान करें, दान पुण्य करें, बहुत ज्यादा उत्तम होता है, आपको पुण्य फलों की प्राप्ति होती है। <clears throat> आज के दिन आप किसी भी पीतल के पात्र में गंगा जल भरकर अपने घर के मंदिर में जरूर रखें। इस तरह से रखने से आपके जीवन के कष्ट दूर होते हैं, आप पापों से आपकी मुक्ति होती है। साथ में आज के दिन भगवान श्री विष्णु और माता लक्ष्मी की विशेष पूजा आराधना करें, सत्यनारायण स्वामी की कथा सुने, अपने आप से ही अपने घर में हवन आदि जरूर करें।
अब बात करेंगे ऐसे खास क्या उपाय करने। आज के दिन आप एक <clears throat> पीले रंग का कपड़ा ले, पीले रंग के कपड़े पे आपने पाँच लघु नारियल रखने हैं, पाँच हल्दी की गांठ रखनी है, पाँच आपने कौड़ियाँ रखनी है और इसमें आप सिक्के ग्यारह रखेंगे। इसकी एक पोटली बनाएँ, साथ में ही इस पोटली को भी पूजा आराधना करें विधिवत तरीके से और फिर इसे आप अभिमंत्रित करेंगे। किस प्रकार से आप ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप करें और इसको अभिमंत्रित करके सिद्ध करके अपने धन रखने के स्थान पर रखें। साथ में जैसे कि आज पूर्णिमा तिथि है, पूर्णिमा तिथि पे पीपल के वृक्ष की पूजा करना बिल्कुल भी ना भूलें। आज के दिन आप एक लोटे जल के अंदर दूध और बताशे मिलाकर पीपल की जड़ में जरूर चढ़ाएँ। इस तरह से करने से भगवान श्री विष्णु माता लक्ष्मी प्रसन्न होते हैं। आज के दिन आप भगवान शिव शंकर की पूजा आराधना जरूर करें, इसलिए कि आज शिव योग भी बन रहा है। और जब आप गुरु बनाना चाहते हैं तो भगवान शिव की जरूर पूजा करें। और वैशाख माह की ये पूर्णिमा तिथि बहुत ही ज्यादा खास होती है। इस बुद्ध पूर्णिमा पे आप भगवान शिव को अपना गुरु माने और फिर उनकी पूजा आराधना करने में तीन चीजों का प्रयोग जरूर करें। जैसे कि भगवान शिव शंकर की त्रिनेत्र हैं, बेल पत्र हम त्रिनेत्रों के स्वरूप में समझ के भगवान शिव शंकर को अर्पण करते हैं। उसी तरह बैसाख माह की पूर्णिमा पे इन तीन चीजों का भोग लगाया जाता है। या आप डायरेक्ट भी इन तीन चीजों को अर्पण कर सकते हैं, नहीं तो आप इनकी एक चीज बनती है जिसे बोला जाता है सत्तू। वो क्या-क्या चीजें होंगी? गेहूँ, चने की दाल और जौ। इन तीनों चीजों को भगवान शिव शंकर पर अर्पण करने से आपको सौभाग्य में वृद्धि होती है, आपके सुख में वृद्धि होती है, आपके धन में वृद्धि होती है, साथ में माँ लक्ष्मी की विशेष कृपा होती है। तो पूर्णिमा तिथि पे आप ये तीनों चीजें चढ़ाएँ और साथ में बैसाख माह की पूर्णिमा है, जैसे कि बैसाख माह की पूर्णिमा पे आपने अक्षय तृतीया पे सत्तू का प्रयोग किया होगा, सत्तू का भोग लगाया होगा माँ लक्ष्मी को और भगवान शिव शंकर पे सत्तू अर्पण किया होगा। इसकी अमावस्या तिथि और बैसाख माह की अब आ चुकी है बैसाख माह की पूर्णिमा। तो इस बैसाख माह की पूर्णिमा पे इन तीजों, तीनों चीजों से बने हुए सत्तू का प्रयोग जरूर से जरूर करें। आप एक लोटे जल के अंदर सत्तू डालें और सत्तू बना के उससे भगवान शिव का अभिषेक करें। इससे आपको महालक्ष्मी की प्राप्ति होती है। <clears throat> इसलिए कि माँ लक्ष्मी तो है, मगर जब माँ लक्ष्मी के आगे महा लगा तो भगवान शिव शंकर ने उन्हें ये आशीर्वाद दिया और अपना नाम उन्हें दिया कि वो लक्ष्मी से महालक्ष्मी बन गई। तो जब भी आप बैसाख माह की इस पूर्णिमा तिथि पर सत्तू से भगवान शिव का अभिषेक करते हैं तो आपको महालक्ष्मी की प्राप्ति होती है और वो भी इस बारी तो कई सारे दुर्लभ योग बन रहे हैं। तो इस तरह से भगवान शिव का अभिषेक करें और साथ में आज के दिन सत्तू आप जरूर से जरूर माँ लक्ष्मी को भी अर्पण करें। घर के परिवार के सदस्य भी सत्तू को ग्रहण करें, इससे आपके घर में सुख समृद्धि और बरकत बनती है। इस दिन खास उपाय और आपने चंद्रदेव की पूजा भी विशेष रूप से करनी है।
आपने एक लोटे जल के अंदर कच्चा दूध, अक्षत और बताशे मिला के सूर्य देव को, चंद्र देव को भी अर्घ्य जरूर देना है। एक चौमुखी दीपक आप चंद्रमा की रोशनी में भी प्रज्वलित करें। साथ में आज के दिन जैसे कि पूर्णिमा तिथि या फुल मून है, इस दिन आप एक छोटा सा उपाय जरूर करें। जो भी कोई ब्रेसलेट या क्रिस्टल्स पहनते हैं उन्हें आज के दिन एनर्जेटिक जरूर करें, उन्हें आप ले जाके चंद्रमा की रोशनी में रखें। अब एक महा उपाय आपको मैं बता दूं, जिनके भी घरों में श्रीयंत्र हैं, किसी भी धातु या मेटल के बने हैं, स्फटिक के हैं, पारे के हैं, जो भी आपके पास श्रीयंत्र है, आप कोई एक मिट्टी का दिया, पात्र या कोई भी मिट्टी का बर्तन ले लें, उसके अंदर आप गंगा जल डालें, उसी के अंदर आपने गुलाब जल डालना है। गुलाब जल नहीं है तो आप गुलाब की पत्तियों का भी प्रयोग कर सकते हैं और उसमें थोड़ा सा इत्र जरूर डाल दें। इत्र आप कोई सा भी ले सकते हैं। आपने ये जल तैयार कर लेना है और इसके अंदर आपने उस श्री यंत्र को रख देना है। अगर किसी के पास श्री यंत्र नहीं है, अगर आपके पास फोटो है तो आप फिर फोटो पे सिर्फ छिड़काव करके आप इसका प्रयोग करेंगे। अगर जिनके पास कोई मेटल के भी बने हैं वो भी आप इसी जल के अंदर रख दें। इसके बाद इस पात्र को ले जाकर आपने चंद्रमा की रोशनी में तीन चार घंटे के लिए रख देना है। आपने ब्रह्म मुहूर्त में आप इसे उठाकर ले आए और लाकर फिर से इसे अपने मंदिर में स्थापित करके विधिवत तरीके से इसकी पूजा आराधना करें। आप देखेंगे आपके घर में माँ लक्ष्मी स्थिर रूप से वास करेगी। तो बुद्ध पूर्णिमा पे किया गया ये छोटे छोटे से खास उपाय आपके जीवन में कई सारे परिवर्तन ला सकते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। मुझे आज्ञा दीजिए, फिर आती कुछ खास ऐसे ज्योतिष उपाय के साथ में। जय श्री कृष्णा, हर हर महादेव।